गरीब परिवार की हिंदी कहानी। यह गरीबी बढ़ती जा रही है, ऐसा लगता है समय तो बदल रहा है लेकिन हमारा समय नहीं बदल रहा है। हमारे समय का प्रभाव हमारे ऊपर बहुत अधिक पड़ रहा है। जैसे समय बढ़ता जा रहा है, हमारी गरीब कम नहीं बढ़ रहा है। यह सब कब तक चलेगा? कब तक हम ये सारी परेशानियाँ ख़त्म हो जाएगी? जब सब कुछ बदल जाएगा। मेहनत करते हैं लेकिन कुछ ही, कुछ भी हासिल नहीं हो रहा है। अब तो ऐसा लगता है समय मेरे लिए कभी अच्छा नहीं होगा। आज मंदिर में हूँ, भगवान से भी बात होती है। जब तक हमारी परेशानी ऐसी बढ़ती रहेगी, जब तक हमारी परीक्षा चलती रहेगी, यह सब कब हमारे जीवन से दूर होगा? आज इन सभी बातों को बताएँगे तो कभी हम पर दया आएगी या फिर हमारे नसीब में सुख के दो पल भी है नहीं है। जीवन में दुख कम नहीं हो रहा है, यह तो आगे ही जा रहा है। हमें खुशी कब होगी? कुछ भी तो समझ में नहीं आता है। वह वह आदमी अपने आप इससे यह बात आगे बढ़ती है। शायद कुछ समय बाद ही एक साधु आता है और वह कहता है कि मुझे कुछ खाने को मिल सकता है। वह आदमी कहता है कि आप भी यहाँ पर आते हैं, आप देख नहीं सकते कि मेरा सब कुछ चला गया है, मेरे पास खुद के लिए कुछ भी नहीं है। आप भी आते हैं, आपके ऐसा मिल सकता है। आदमी कहता है कि पहले मुझे बताता है कि भगवान ऐसा क्यों करता है, हमारा दुख कम नहीं होता कि बल्कि और अधिक बढ़ जा बढ़ जाता है। वह कहता है कि यह ठीक है कि वह परीक्षा दे रहा है, लेकिन यह यह कब तक दूर हो जाता है? जब हम उस परीक्षा में विफल हो जाएँगे, उसके बाद हमें कोई मिलने वाला नहीं होगा, क्योंकि हम असफल हो गए हैं। संकेत जी कहते हैं कि ऐसा नहीं है, जो एकाधिकार मन से वह कभी भी गलत नहीं होता है। यह कहानी हमें समझाती है कि हमें अपनी कर्म अच्छे पकड़े जान पकड़े जाने चाहिए। जब फल मिलेंगे इसकी चिंता न करें। आपके कर्म अच्छे होंगे तो निश्चित रूप से फल प्राप्त करेंगे। इसलिए कर्म करते जाए, फल के बारे में न सोचे। थोड़ा समय ऐसा निश्चित रूप से आता है कि आपको लगता है कि सब कुछ अलग चल रहा है, कुछ भी ठीक नहीं है, लेकिन इसके बारे में न सोचे, सब अच्छा होगा। अगर आपको यह हिंदी में नई कहानियाँ पसंद आती है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। फिर मिल लेते हैं नेक्स्ट वीडियो के बाद।